नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका शिक्षक जीव विज्ञान varg 2 मिडिल स्कूल teacher. इसमें कट ऑफ कितना जा सकता है, वीडियो इसलिए बनाया जा रहा है क्योंकि लगातार कमेंट्स आ रहे हैं और क्वेरीज आ रहे हैं कि सर मेरा रैंक कितना है, इसमें होने की संभावना है कि नहीं। ऑलरेडी इस पर वीडियो बना हुआ है परीक्षा के उपरांत, लेकिन उस समय की जो परिस्थिति थी, उस समय का जो संदर्भ था, अभ्यर्थियों ने जिस तरह से रिएक्शन दिया था उस आधार पर वीडियो बनाया गया था। अभी की क्या स्थिति है, अभी का क्या संदर्भ है, अभी किस तरह से रिएक्शन दिए जा रहे हैं, उस आधार पे ये वीडियो है। तो जो प्रक्रिया कही जा रही है कि ब्लॉकिंग सिस्टम होगा, व्याख्याता के बाद शिक्षक फिर सहायक शिक्षक, तो इस आधार पर अभी की परिस्थिति अनुसार कितना कटअप जा सकता है ये हम इस वीडियो में बताया जा रहा है। इस वीडियो में हम देखेंगे। तो सबसे पहले जान लीजिए कि शिक्षक जीव विज्ञान में टोटल पद कितने हैं ई और टी को मिलाकर। तो ई और टी को मिलाकर टोटल पद हैं 1000, ठीक है। और इसमें एक्स सर्विसमैन और पीएच के भी पोस्ट शामिल हैं, जिसके बारे में अभी नहीं बताया जाएगा। इसमें पीएच और एक्स सर्विसमैन में बहुत कम रैंक तक भी जाता है, उसकी चिंता ना करें। और वो डिपेंड करता है कि किस कैटेगरी में कितने पीएच को लिया जा रहा है, ये बहुत सारी इसमें चीज़ें डिपेंड करता है। महिला आरक्षण भी होता है, लेकिन सबसे पहले हम यू आर का देख लेते हैं। यू आर में टोटल पोस्ट कितना है, ई और टी मिला के 409 महिला पुरुष का। महिला के लिए इसमें आरक्षित है, लेकिन उतना फर्क नहीं पड़ेगा। मोटा मोटा तौर पे एक अनुमान के लिए हम यह वीडियो देख रहे हैं तो 409 मान के चलिए यू आर पोस्ट है, तो इसमें कितने रैंक तक सिलेक्शन होने का चांस रहेगा। तो 409 पोस्ट है ई और टी मिला के, क्योंकि हो सकता है लिस्ट जो आग-, अगला बने वो ई और टी मिक्स वाला बने, अलग-अलग जो ई और टी का लिस्ट जारी ना करके एक ही लिस्ट जारी किया जाए। और जिन्होंने टी नहीं चुना था, सिर्फ ई चुना था, तो टी में तो उनका काउंट होगा ही नहीं। तो यहाँ पे मान के चलिए कि 1300 जिनका रैंक है यू आर में, उनकी संभावना रहेगी शिक्षक जीव विज्ञान बनने की। अगला कैटेगरी हम देखते हैं एससी कैटेगरी में। तो एससी कैटेगरी में टोटल पोस्ट जो है वो है 108, ई और टी मिला के महिला पुरुष का। तो 108 पोस्ट है, तो आपका अगर 400 रैंक है एससी में, किसमें, एससी रैंक की बात कर रहा हूँ, कैटेगरी रैंक, कैटेगरी में 400 रैंक है, ओवरऑल रैंक तो ज़्यादा होगा इससे बहुत, कैटेगरी में 400 रैंक है, तो संभावना रहेगी कि आप एससी कैटेगरी में शिक्षक जीव विज्ञान पद प्राप्त कर लें। तो ये जो 400 रैंक कह रहा हूँ ये एससी कैटेगरी रैंक है। रैंक कई प्रकार के रहते हैं, आपने देखा होगा आपका ओवरऑल रैंक अलग होगा और एससी कैटेगरी रैंक अलग होगा, तो उसको ध्यान में रखें।
अगला हम देखेंगे एसटी का। तो एसटी में सबसे अधिक पोस्ट है, एस एसटी में 300 यू आर के बाद सबसे अधिक है, तो एसटी में कितना पोस्ट है? तीन सौ तिरालीस, महिला पुरुष मिला के, ई और टी मिला के। तो यहाँ पे सिलेक्शन जो होने का चांस रहेगा वो रहेगा पंद्रह सौ रैंक तक, जिनका भी किसमें ST category rank, ST category rank पंद्रह सौ है तब ओवरऑल रैंक तो इससे ज़्यादा होगा बहुत आपका, उसको नहीं कह रहा हूँ। एसटी कैटेगरी रैंक पंद्रह सौ तक है तो एसटी में जीव विज्ञान शिक्षक का पद प्राप्त कर सकते हैं, संभावना रहेगी। अगला हम देख लेते हैं ओबीसी। तो ओबीसी में पद कितने हैं? एक सौ चालीस। तो संभावना रहेगी कि 500 रैंक तक, 500 मतलब ओबीसी कैटेगरी में 500 रैंक, ओवरऑल रैंक नहीं, ओवरऑल रैंक अलग होगा, मैं बोल रहा हूँ ओबीसी कैटेगरी, ओबीसी कैटेगरी जो रैंक है, कैटेगरी रैंक 500 तक है, तो ओबीसी आरक्षित में आपका शिक्षक जीव विज्ञान पद प्राप्त करने की संभावना रहेगी। इस वीडियो को लाइक कीजिए, डिसलाइक कीजिए, शेयर कीजिए, कोई समस्या सुझाव कमेंट कीजिए। धन्यवाद, जय हिंद।